C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है Kaksha-7 की Ganit की पाठ्यपुस्तक का ध्वनि पाठ। अध्याय बारह। Beejiya Vyanjak. पृष्ठ दो सौ उनचास। बारह दशमलव चार। समान और Aasaman Pad. जब पदों के बीजीय Gunankhand एक जैसे ही हों तो वे पद saman Pad यानी लाइक टर्म्स कहलाते हैं। जब पदों के बीजीय Gunankhand भिन्न-भिन्न हों तो वे Aasaman Pad यानी अनलाइक टर्म्स कहलाते हैं। उदाहरणार्थ Vyanjak दो एक्स वाई घटा तीन एक्स जमा पाँच एक्स वाई घटा चार में पदों दो एक्स वाई और पाँच एक्स वाई को देखिए। दो एक्स वाई के Gunankhand दो एक्स और वाई हैं, पाँच एक्स वाई के Gunankhand पाँच एक्स और वाई हैं। इस प्रकार इनके बीजीय अर्थात वे जिनमें चर हैं Gunankhand एक ही हैं और इसीलिए ये saman Pad हैं। इसके विपरीत पदों दो एक्स वाई और माइनस तीन एक्स में भिन्न भिन्न बीजीय Gunankhand हैं। ये Aasaman Pad हैं। इसी प्रकार पद दो एक्स वाई और चार Aasaman Pad हैं। साथ ही माइनस तीन एक्स और चार भी Aasaman Pad हैं। प्रयास कीजिए। निम्नलिखित में समान पदों के समूह बनाइए। बारह एक्स बारह माइनस पच्चीस एक्स माइनस पच्चीस माइनस पच्चीस वाई एक एक्स बारह वाई वाई। बारह दशमलव पाँच। Ekpadi, द्विपद, Tripadi और Bahupadi. वह Beejiya Vyanjak जिसमें केवल एक पद हो, Ekpadi यानी मोनोमियल कहलाता है, जैसे सात एक्स वाई माइनस पाँच एम तीन जेड वर्ग चार इत्यादि।
पृष्ठ 250। एक Vyanjak जिसमें केवल दो पद हों और वे असमान पद हों, वह द्विपद यानी बाइनोमियल कहलाता है। उदाहरणार्थ x जमा y, m घटा पाँच, mn जमा चार m, a वर्ग घटा b वर्ग द्विपद हैं। Vyanjak दस पी क्यू एक द्विपद नहीं है, यह एक Ekpadi है। Vyanjak a जमा b जमा पाँच एक द्विपद नहीं है, इसमें तीन पद हैं। एक Vyanjak जिसमें तीन पद हों एक त्रिपद यानी ट्राइनोमियल कहलाता है। उदाहरणार्थ x जमा y जमा सात, ए बी जमा a जमा b, तीन एक्स वर्ग घटा पाँच एक्स जमा दो, m जमा n जमा दस त्रिपद हैं, परंतु Vyanjak ए बी जमा a जमा b जमा पाँच एक त्रिपद नहीं है, इसमें तीन पद न होकर char पद हैं। Vyanjak x जमा y जमा पाँच एक्स एक त्रिपद नहीं है, क्योंकि पद x और पाँच एक्स saman Pad हैं। व्यापक रूप में एक या अधिक पदों वाला Vyanjak एक बहुपद यानी पॉलिनोमियल कहलाता है। इस प्रकार Ekpadi, Dwipadi और Tripadi भी बहुपद हैं। प्रयास कीजिए। निम्नलिखित व्यंजकों को Ekpadi, द्विपद और त्रिपद के रूप में वर्गीकृत कीजिए। ए, ए जमा बी, ए बी जमा ए जमा बी, ए बी जमा ए जमा बी घटा पाँच, एक्स वाई, एक्स वाई जमा पाँच, पाँच एक्स वर्ग घटा एक्स जमा दो, char पी क्यू घटा तीन क्यू जमा पाँच पी, सात, char एम घटा सात एन जमा दस, char एम एन जमा सात। उदाहरण तीन। कारण सहित बताइए कि पदों के निम्नलिखित युग्मों में कौन-कौन से युग्म समान पदों के हैं तथा कौन-कौन से युग्म असमान पदों के हैं।
एक, सात एक्स बारह वाई, दो, पंद्रह एक्स माइनस इक्कीस एक्स, तीन माइनस चार ए बी सात बी ए, चार, तीन एक्स वाई तीन एक्स, पाँच, छः एक्स वाई वर्ग नौ एक्स वर्ग वाई, छः पी क्यू वर्ग माइनस चार पी क्यू वर्ग, सात एम एन वर्ग दस एम एन। हल। यहाँ हम एक सारणी बनाएंगे जिसके स्तंभ होंगे क्रम संख्या, युग्म, Gunankhand, बीजीय Gunankhand एक ही हैं या भिन्न भिन्न हैं, समान या असमान पद। टिप्पणी। एक, सात एक्स बारह वाई, सात एक्स बारह वाई, भिन्न भिन्न, असमान, पदों में चर भिन्न भिन्न हैं। दो, पंद्रह एक्स माइनस इक्कीस एक्स, पंद्रह एक्स माइनस इक्कीस एक्स एक ही हैं, समान। डैश। तीन, माइनस चार ए बी सात बी ए, माइनस चार ए बी सात बी ए एक ही हैं, समान। याद रखिए ए बी बराबर बी ए। चार, तीन एक्स वाई तीन एक्स, तीन एक्स वाई तीन एक्स भिन्न भिन्न, असमान, चर y केवल पहले पद में है। पाँच, छः एक्स वाई वर्ग नौ एक्स वर्ग वाई, छः एक्स वाई वाई नौ एक्स एक्स वाई भिन्न भिन्न, असमान। दोनों पदों में चर तो एक जैसे हैं परंतु इनकी घातें अलग अलग हैं। छः, पी क्यू वर्ग माइनस चार पी क्यू वर्ग, एक पी क्यू क्यू माइनस चार पी क्यू क्यू एक ही हैं, समान। ध्यान दीजिए, संख्यात्मक Gunank एक दिखाया नहीं जाता है।
पृष्ठ दो सौ इक्यावन। निम्नलिखित सरल चरण आपको यह निर्णय लेने में सहायक होंगे कि दिए हुए पद saman Pad हैं या Aasaman Pad हैं। एक, संख्यात्मक गुणांकों पर ध्यान न दीजिए, पदों के बीजीय भाग पर अपना ध्यान केंद्रित कीजिए। दो, पदों में चरों की जांच कीजिए, ये एक ही होने चाहिए। तीन, अब पदों में प्रत्येक चर की घातों की जांच कीजिए, ये एक ही होनी चाहिए। ध्यान दीजिए कि समान पदों के बारे में निर्णय लेते समय इन दो बातों से कोई प्रभाव नहीं पड़ता है। एक, पदों के संख्यात्मक गुणांक तथा दो, पदों में चरों के गुणा करने का क्रम। प्रश्नावली बारह दशमलव एक। एक, निम्नलिखित स्थितियों में चरों, अचरों और अंकगणितीय संक्रियाओं का प्रयोग करते हुए Beejiya Vyanjak प्राप्त कीजिए। एक, संख्या y में से z को घटाना। दो, संख्याओं x और y के योग का आधा। तीन, संख्या z को स्वयं उससे गुणा किया जाता है। चार, संख्याओं p और q के गुणनफल का एक चौथाई। पाँच, दोनों संख्याओं x और y के वर्गों को जोड़ा जाता है। छह, संख्याओं m और n के गुणनफल के तीन गुने में संख्या पाँच जोड़ना। सात, दस में से संख्याओं y और z गुणनफल को घटाना। आठ, संख्याओं a और b के गुणनफल में से उनके योग को घटाना। दो, एक, निम्नलिखित व्यंजकों में पदों और उनके गुणनखंडों को छांटिए। पदों और उनके गुणनखंडों को पेड़ आरेखों द्वारा भी दर्शाइए। ए x घटा तीन, बी ए जमा x जमा x वर्ग, सी y घटा y घन, डी पाँच एक्स वाई वर्ग जमा सात एक्स वर्ग y, ई माइनस ए बी जमा दो बी वर्ग माइनस तीन ए वर्ग। दो, नीचे दिए व्यंजकों में पदों और उनके गुणनखंडों को छांटिए। ए माइनस चार एक्स जमा पाँच, बी माइनस चार एक्स जमा पाँच वाई, सी पाँच वाई जमा तीन वाई वर्ग, डी एक्स वाई जमा दो एक्स वर्ग वाई वर्ग, ई पी क्यू जमा क्यू।
एफ एक दशमलव दो ए बी घटा दो दशमलव चार बी जमा तीन दशमलव छः ए। जी तीन बटा चार एक्स जमा एक बटा चार। एच शून्य दशमलव एक पी वर्ग जमा शून्य दशमलव दो क्यू वर्ग। तीन। निम्नलिखित व्यंजकों में पदों के संख्यात्मक गुणांकों जो Achar न हों की पहचान कीजिए। एक, पाँच घटा तीन टी वर्ग। दो, एक जमा टी जमा टी वर्ग जमा टी घन। तीन, एक्स जमा दो एक्स वाई जमा तीन वाई। चार, सौ एम जमा एक हजार एन। पाँच, माइनस पी वर्ग क्यू वर्ग जमा सात पी क्यू। छः, एक दशमलव दो ए जमा शून्य दशमलव आठ बी। सात, तीन दशमलव एक चार आर वर्ग। आठ, दो गुणा कोष्ठकों में एल जमा बी। नौ, शून्य दशमलव एक वाई जमा शून्य दशमलव शून्य एक वाई वर्ग। चार, ए, वे पद पहचानिए जिनमें x है और फिर इनमें x का Gunank लिखिए। एक, y वर्ग x जमा y। दो, तेरह वाई वर्ग घटा आठ वाई एक्स। तीन, x जमा y जमा दो। चार, पाँच जमा z जमा जेड एक्स। पाँच, एक जमा x जमा एक्स वाई। छः, बारह एक्स वाई वर्ग जमा पच्चीस। सात, सात जमा एक्स वाई वर्ग। पृष्ठ दो सौ बावन। बी, वे पद पहचानिए जिनमें y वर्ग है और फिर इनमें y वर्ग का Gunank लिखिए। एक, आठ घटा एक्स वाई वर्ग। दो, पाँच वाई वर्ग जमा सात एक्स। तीन, दो एक्स वर्ग वाई घटा पंद्रह एक्स वाई वर्ग जमा सात वाई वर्ग। पाँच, निम्नलिखित व्यंजकों को Ekpadi, द्विपद और त्रिपद के रूप में वर्गीकृत कीजिए। एक, चार वाई घटा सात जेड। दो, वाई वर्ग। तीन, एक्स जमा वाई जमा एक्स वाई।
चार, सौ, पाँच, ए बी घटा एक घटा बी, छः, पाँच घटा तीन टी, सात, चार पी वर्ग क्यू घटा चार पी क्यू वर्ग, आठ, सात एम एन, नौ, जेड वर्ग घटा तीन जेड जमा आठ, दस, ए वर्ग जमा बी वर्ग, ग्यारह, जेड वर्ग जमा जेड, बारह, एक जमा एक्स जमा एक्स वर्ग। छः, बताइए कि दिए हुए पदों के युग्म समान पदों के हैं या असमान पदों के हैं। एक, एक, सौ, दो, माइनस सात एक्स, पाँच बटा दो एक्स, तीन, माइनस उनतीस एक्स, माइनस उनतीस वाई, चार, चौदह एक्स वाई, बयालीस वाई एक्स, पाँच, चार एम वर्ग पी, चार एम पी वर्ग, छः, बारह एक्स जेड, बारह एक्स वर्ग जेड वर्ग। सात, निम्नलिखित में समान पदों को छांटिए। ए माइनस एक्स वाई वर्ग, माइनस चार वाई एक्स वर्ग, आठ एक्स वर्ग, दो एक्स वाई वर्ग, सात वाई, माइनस ग्यारह एक्स वर्ग, माइनस सौ एक्स, माइनस ग्यारह वाई एक्स, बीस एक्स वर्ग वाई, माइनस छः एक्स वर्ग वाई, दो एक्स वाई, तीन एक्स। बी दस पी क्यू, सात पी, आठ क्यू, माइनस पी वर्ग क्यू वर्ग, माइनस सात क्यू पी, माइनस सौ क्यू, माइनस तेईस, बारह क्यू वर्ग पी वर्ग, माइनस पाँच पी वर्ग, इकतालीस, दो हज़ार चार सौ पाँच पी, अठहत्तर क्यू पी, तेरह पी वर्ग क्यू, क्यू पी वर्ग, सात सौ एक पी वर्ग। अभी आप सुन रहे थे Kaksha-7 की Ganit की ध्वनि पाठ्य पुस्तक। कार्यक्रम समन्वयक डॉक्टर राजेश कुमार निमेश, वाचन स्वर गौरव मारवा, तकनीकी समन्वयक बटिलैंग लिंगडो, तकनीकी सहायक मयंक कुमार, निर्माण सहयोग सौम्या मलिक, निर्देशन व निर्माण विमलेश चौधरी तथा प्रस्तुति C I E T N C E R T, New Delhi, Bharat.